Maseel, किस्सा भूत साजों का। अज़ कलम Noor Rajpoot, episode 43 part two. वापसी का सफ़र। वापसी का सफ़र इसके लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन ये तो तय था कि उसे वापस आना था। उसे वापस आना था ये देखने के लिए कि वो जिससे मोहब्बत का दावा करता था, इसका क्या हाल बना चुका था। कौन कहता है कि मोहब्बत करने वाला ही सब सफ़र करता है? जिससे मोहब्बत की जाती है, हम उसे अपना कर्जदार समझकर वसूली करते हैं, और ये वसूली किसी तौर सस्ती नहीं होती। वो फ्लाइट में बैठा था, एक, दो, तीन, बल्कि पूरे बारह साल बाद वो वापस लौट रहा था। दिल की हालत अजीब सी थी, ज़िंदगी उसे एक नए मोड़ पर ले आई थी। कदम भारी हो चुके थे। जब वो यहाँ से गया था तो कभी सोचा नहीं था कि पलट कर आएगा, पर वो उसे खींच लाई थी। हाँ जबील अपने एक मकसद में कामयाब हो चुका था, वो वापस आ चुका था। सईद हवेली के दरो दीवार ये सच जानकर लजर गए थे जो इस वक्त दायमा जबील पर बीत रहा था। वो बेयकीनी से कभी ज़िया जबील, कभी हैदर जबील तो कभी अपनी माँ को देख रही थी, जो इसी की तरह हैरान थी। इस सच से सिर्फ वो दोनों नावाकिफ थी। ज़िया जबील सर झुकाए बैठे थे, जबकि सईद जबील के अंदर पछतावा वो तो था, पर उन्होंने जाहिर नहीं होने दिया। अगर वो इतने मजबूत असाब के मालिक ना होते तो शायद सईद हैदर जबील भी ना होते। आज हमदान साहिब भी इधर ही आए हुए थे। यकीनन आप लोग मेरे साथ मजाक कर रहे हैं, दाइमा ने मुस्कुराने की नाकाम कोशिश की, लेकिन इसके चेहरे पर मौत की सी जर्दी थी, यूं जैसे इसके जिस्म का सारा खून निचोड़ लिया गया हो। नहीं दामी बेटा, यही सच है, जिसे तुम अब्दुल समझती हो वो हाद है। सईद जबील ही ये हिम्मत कर सकते थे। दाइमा के अंदर छन से कुछ टूटा था। माहीन हमदान ने पहले सईद जबील और फिर अपने बाप हमदान साहिब को देखा। वो भी इस सच से वाकिफ थे। हमदान साहिब नजरें चुरा गए। वो बुरी तरह से फंस चुके थे। इनकी दो बेटियां माही और हानम जबील खानदान में ब्याही गई थीं। दाइमा और हाथ इनके नवासी नवासा थे। वो किसका साथ देते? दाइमा को सच बता देते तो हाथ का क्या होता? आप सब लोगों ने मिलकर मुझे धोखा दिया है। इसकी आवाज़ लरज़ रही थी। इसके लिए ख्याल ही रूह फरसान था कि वो जिस शख्स को मंगेतर समझकर सालों से मोहब्बत करती आ रही है, वो शख्स दरअसल इसका मंगेतर था ही नहीं। वो अब्दुल था ही नहीं, वो तो हाथ था। दामी बेटा, बात समझने की कोशिश करो, ज़िया जबील ने प्यार से पुचकारा। बड़े पापा आप भी, वो मतोरम आंखें लिए बोली। वो मदिया हशाम जबील की बहन के बाद जबील खानदान की इकलौती बेटी थी। वो लोग इसके साथ ऐसा कैसे कर सकते थे? इसने एक हाथ से अपनी पेशानी पकड़ ली। वो अब खुद पर काबू रखने की गर्ज से डाइनिंग रूम में चक्कर लगा रही थी।
यानी आप लोग कहना चाहते हैं ये शख्स अब्दुल नहीं बल्कि हाथ जबील है। इसने दीवार पर लगी इस तस्वीर की जानिब इशारा किया जिसे वो अक्सर देखती थी। ड्राइंग रूम में मौत की सी खामोशी थी। माहीन हमदान लब सिए बैठी थी। वो खुद पर जब्त करने की कोशिश कर रही थी। इसने सोचा नहीं था कि इसकी बेटी के नसीब में भी वो शख्स नहीं होगा जिसे वो बेपनाह चाहती है। यानी उस रात हाथ नहीं बल्कि अब्दुल मर गया था और हाथ अब्दुल बनकर रह रहा था। ओ my God, वो बेचैनी से टहलने लगी। इसके हाथ कांप रहे थे, लब खुश्क पड़ चुके थे और गले में कांटे चुभ आए थे। अब्दुल मरा नहीं, जिंदा है। सईद जबील ने एक और बम फोड़ा। ये बात सुनकर दाइमा ने हैरत से उन्हें देखा और फिर वो बेसाख्ता हंस दी। वो हंसती गई। इसकी हंसी में एक बैन था, दर्द था। क्या आप लोगों को बेटे इतने अजीज हैं कि आप अपनी बेटियों के साथ इतना बड़ा धोखा करें? इसके लहजे में जहर सा घुल गया था। वो सारे इसके मुजरिम थे जो खामोश बैठे थे। अबू हुज़ैफ़ा, दाइमा और अदम का बड़ा भाई इस वक्त हवेली में नहीं था। वो यकीनन वो भी इस सच से नावाकिफ होगा। हालात ही कुछ ऐसे थे कि हम सच सामने नहीं ला सकते। और मैं, मेरा क्या, मैं कहाँ जाऊँ? इसने बेसाख्ता अपना चेहरा साफ किया। जब तुम्हें सच पता चलेगा तुम खुद समझ जाओगी। मुझे नहीं जानना सच, वो चिल्ला उठी। खुदा का खौफ करें आप लोग, मैं इंसान हूँ, कोई गुड़िया नहीं। वो रो ही दी थी। कभी माफ़ नहीं करूंगी आप लोगों को, वो रोते हुए कहती वहां से भागी थी। माहीन हमदान के तो जैसे अल्फाज किसी ने सल्ब कर लिए थे। वो पत्थर की मूरत बनी बैठी रही। ड्राइंग रूम में बैठे तीन बूढ़े मर्दों के कंधों पर ढेरों बोझ था। ये तब ही कम हो सकता था जब हाथ जबील सब ठीक कर देता। सब ने मुझे धोखा दिया। आप तो बता सकते थे ना, मुझे कितना मान था आप पर। वो हाथ को कॉल मिलाए बुरी तरह रो रही थी। हाथ खामोशी से उसे सुनता रहा। मैंने कोशिश की थी। मुझे बताएं मैं अब क्या करूं? मेरे लिए तो सब कुछ आप ही हैं। रोते हुए इसका इजहार करना किसी भी मर्द की धड़कनें तेज कर सकता था, पर मुकाबिल हाथ जबील था जिसका दिल धड़कता ही नहीं था। धड़का भी था तो दाइमा के लिए बिल्कुल भी नहीं। मैं अब्दुल नहीं हूँ दाइमा, हाथ हूँ मैं। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने शख्सियत से मोहब्बत की है, नाम से नहीं। तुम मेरे लिए काबिल एहतराम हो और कुछ भी नहीं। हाथ जबील ने इसका दिल तोड़ दिया था, बिल्कुल वैसे ही जैसे हशाम जबील ने माहीन हमदान का तोड़ा था, और फिर उसे भी इसकी मोहब्बत कभी ना मिली। मैं किसी को भी माफ़ नहीं करूंगी, आपको भी नहीं। वो फ़ोन बंद कर गई थी, जबकि थकन से चूर हाथ ने आंखें बंद कर ली। उसे अभी बहुत ज़रूरी काम करना था। चलो अच्छा था दाइमा को सच पता चल चुका था। वैसे भी वो इसके लिए कज़न से बढ़कर कुछ नहीं थी।
वो सारी रात सो नहीं पाई थी। नींद कैसे आती जब आंखें बेतहाशा आंसू बहा रही थी। मौसम वैसे ही खराब था। सईद हवेली में मौत का सा सन्नाटा था। वो कमजोर दिल लड़की नहीं थी, लेकिन उसे धोखा ही इसके अपनों ने दिया था। इसके लिए ये बर्दाश्त करना काफी मुश्किल था। जाने वो कितनी देर तकिए में मुंह दिए रोती रही। जब उसे बादल गरजने की आवाज सुनाई दी तो वो उठकर खिड़की में आ खड़ी हुई। इसकी आंखें बेतहाशा सूजी हुई थीं। माहिन कितनी ही देर इसके दरवाजे पर दस्तक देती रही थी, पर इसने दरवाज़ा नहीं खोला। वो अपनी माँ को भी कसूरवार समझ रही थी। वो खुली खिड़की से बादलों से ढके आसमान को देखती रही। जाने कितनी देर वो वैसे ही खड़ी रही। हाथ का चेहरा एक पल को भी इसकी नजरों से दूर नहीं हुआ था। होश में तब आई जब बारिश शुरू हुई। इसके कमरे से हवेली के गेट का मंजर साफ नजर आता था। गेट से अंदर दाखिल होते ही लंबी रोश थी और दोनों जानिब लॉन बना था। अचानक इसकी नजर गेट पर पड़ी। गेट से अंदर आती रोश पर कोई खड़ा था। उसे गुमान हुआ जैसे वो अदम जबील था। इसने सर खिड़की से बाहर निकाल कर देखा तो साख्त रह गई। छोटा सा बैग कंधे पर डाले वो बारिश में खड़ा भीग रहा था। वो यहाँ तक तो आ गया था, पर शायद अंदर आने की हिम्मत नहीं थी। अदम भाई, वो जोर से चिल्लाई और फिर दरवाजे की जानिब भागी। वो वहीं खड़ा था। सईद हवेली के सभी मुलाजिम पुराने थे, सब ने उसे पहचान लिया था और दाइमा भी उसे टीवी पर देख चुकी थी। वो नंगे पांव सीढ़ियां उतरती बाहर की जानिब भाग रही थी। माहिन अभी तक ड्राइंग रूम में बैठी थी। इसने जब दाइमा को यूं पागलों की तरह भागते देखा तो घबरा कर इसके पीछे लपकी। दामी, किधर जा रही हो? माहिन की आवाज से पूरी हवेली में जैसे भौंचाल आ गया था। सबके कमरों के दरवाजे खुल चुके थे। मुलाजिम चौंकना हो गए थे। वो पोरस अबूर करती अब लॉन में पहुंच गई थी। अदम वहीं खड़ा था। वापसी का सफर इसके लिए किस कदर मुश्किल था ये वही जानता था। वो पूरी तरह बारिश में भीग चुका था। वो फूले सांस के साथ इसके सामने जा खड़ी हुई। अदम भाई, इसके आंसुओं का नमकीन पानी बारिश की बूंदों में घुल मिल गया। अदम ने सालों बाद किसी रिश्ते की मोहब्बत को महसूस किया था। ना चाहते हुए भी इसकी आंखों में पानी भर आया। वो इसके गले लग गई। पता है मैंने आपका कितना इंतजार किया, हम सब ने। वो जैसे ही अलग हुई तो अदम की नजर कुछ फासले पर खड़ी माहीन पर पड़ी। वो इसकी माँ थी जिसने थोड़ी सी लापरवाही की एक लंबी सजा काटी थी। वो बेयकीनी से अदम को देख रही थी, यूं जैसे ये सब ख्वाब हो। कितने साल गुजर गए थे, कितने साल। वो अपने बेटे को देखने को, इसकी आवाज़ सुनने को, उसे महसूस करने को तरसी थी। इसका ये बेटा फिजिकली कमज़ोर था, बचपन से दमे का शिकार था। वो हर रात यही सोचकर रोती थी कि जब उसे दमे का अटैक होता होगा तो वो कैसे खुद को संभालता होगा। वो दाइमा से अलग होता अपनी माँ की जानिब बढ़ा, जिससे वो इसलिए नफरत करता आया था कि वो इसके बाप से वैसी मोहब्बत नहीं कर पाई थी जैसे इसका बाप इसकी माँ से करता था। उसे अपनी माँ हमेशा बेवफा लगी थी।
पर वो ये ना जान सका कि इसकी माँ ने पूरी ज़िंदगी बेवकी में गुजार दी और अपने बेटे का इंतज़ार करते करते। मॉम, सालों बाद इसके लबों से ये लफ्ज़ फिसला था और इसकी जानिब बढ़ा पर महीन लड़खड़ा कर एक जानिब गिर गई। अगर वो तेज़ी से लपक कर उसे ना पकड़ता तो वो ज़मीन बोस हो जाती। सईद हवेली का माहौल यकदम ही बदल गया। जहाँ शोक का समा था, वहाँ अब सबके चेहरों पर खुशी और हैरानी थी। माहीन हमदान तो उसे वहाँ देखकर सदमे में ही चली गई। I am sorry mom, मैंने बहुत देर कर दी। वो माहीन का हाथ थामे बैठा था जब माहीन इसके चेहरे को बार बार छू कर देख रही थी। वो पहले से काफ़ी कमज़ोर हो गया था, लेकिन इस सब के लिए तो टीनेज के लिहाज से अब बहुत बेहतर था। मैंने बहुत इंतज़ार किया तुम्हारा अधम, माँ माँ होती है। बच्चा कैसा भी हो, कितना बड़ा जुआरी या नशे क्यों ना हो, माँ के लिए वो इसका बच्चा ही होता है। भाई तो यहाँ से जाकर Maseel बन गए, वही जो बनना चाहते थे। दाइमा ने कहा तो वो होले से मुस्का दिया। मैं Maseel नहीं हूँ अब, सब खत्म हो चुका है, मैं अब सिर्फ अदम हूँ, आपका बेटा। इसने महीन के हाथ पर बोसा दिया। अब तो नहीं जाओगे ना? वो इल्तिजाई नज़रों से उसे देखते पूछने लगी। वो कहना चाहता था, पता नहीं, पता नहीं यहाँ कब तक रुक पाऊंगा, पता नहीं मंजिल तक पहुँच पाऊंगा या नहीं, लेकिन इसने सिर्फ नाम में गर्दन हिला दी कि वो अब कहीं नहीं जाएगा। दाइमा कुछ देर के लिए अपना सारा दुख दर्द भूल गई थी। उसे याद रहा तो बस इतना कि इसका भाई लौट आया था। अदम जबील सईद हवेली का एक और वारिस लौट आया था। कसम ले लो मुझसे, लेकिन मैं नहीं जानता ईमान कहाँ है। कुर्सी से बंधे मुशारिफ की हालत ख़राब हो चुकी थी। तो तुम वहाँ क्या लेने गए थे? तुम इसके अपार्टमेंट क्या लेने गए थे? हुडी में छुपे आधे चेहरे वाले शख्स ने सर्द लहजे में सवाल किया। मुशारिफ नहीं जानता था वो कौन था। इसकी बदकिस्मती कि वो ईमान के अपार्टमेंट गया था, पर वापसी पर किसी ने उसे अगवा कर लिया। जब होश आया तो खुद को कुर्सी के साथ बंधा पाया था। उसे यहाँ कैद हुए चौबीस घंटे गुजर चुके थे। हुडी वाला शख्स जो भी था, मुशारिफ को इससे खौफ महसूस हो रहा था। वो मैं, मुशारिफ ने थूक निगला। तुम्हारा इससे कोई रिश्ता नहीं, तुम इससे हर रिश्ता ख़त्म कर चुके हो, फिर वहाँ जाने का मकसद? वो इसकी कुर्सी के गिर्द घूम रहा था। स्टोर नुमा इस कमरे में बस इतनी सी रोशनी थी जिसमें मुशारिफ को वो शख्स चलता फिरता दिखाई दे रहा था, इसे ज़्यादा कुछ नहीं। मैं इसे बदला लेना चाहता था। मैं गलत इरादे से गया था, पर वो मुझे नहीं मिली। जान बचाने के लिए इसने सच बोलना ज़रूरी समझा। किस बात का बदला और महीनों बाद क्यों याद आया? वो एकदम से पलटते हुए इसके ऊपर झुका। मुशारिफ कांप गया। उसे यूं लगा जैसे दिल पसलियां तोड़कर बाहर निकल आएगा। इससे कुछ बोला ही नहीं गया। बोलो, वो दहाड़ा। इसने मुझे खुद को छूने नहीं दिया, इसने मुझे रिजेक्ट किया और मैं इस इसके अल्फाज दरमियान में ही रह गए। हुडी पहने शख्स ने इसकी गर्दन दबोच ली थी। खबरदार जो ईमान का ख्याल भी दिल में लाए, खबरदार जो कभी इसके बारे में सोचा। याद रखना मेरी नज़रें तुम पर हमेशा से हैं।
इसने गिरफ्त तेज की तो मुशारिफ की आंखें उबल आईं। वो अब ना में गर्दन हिला रहा था, इसने झटके से छोड़ दिया, पर वो अभी उसे आज़ाद करने का इरादा नहीं रखता था, इसलिए उसे छोड़कर कमरे से बाहर निकल गया। पर जाते हुए इसका मुंह बंद करना नहीं भूला था। कमरे में अंधेरा भर गया। वो बोलने की कोशिश कर रहा था पर आवाज़ गले में ही दम तोड़ गई थी। वो स्टोर रूम का दरवाज़ा बंद करता अपने कमरे में आया। इसने झटके से हुडी उतारी। वो हाथ था जो गहरे गहरे सांस लेता खुद को नॉर्मल करने की कोशिश कर रहा था। मुशारिफ की बातों ने इसके जिस्म में अजीब बेचैनी भर दी थी। वो बेचैनी से इधर उधर टहलने लगा था। वो एक मशहूर सिंगर बन चुका था, पर वो कॉन्सर्ट और शोज अपनी मर्जी से करता था। कभी कभी वो हफ्तों गायब रहता और जब कभी स्टेज पर आता तो आग ही लगा देता। वो अब कहीं भी बेधड़क घूम नहीं सकता था, लोग उसे पहचान जाते थे। ज़्यादातर वो मास्क लगाए घूमता था। कभी कभी वो बॉक्सिंग के लिए चला जाता। जिंदगी काफ़ी हद तक पुरसकून हो चुकी थी, पर आज भी इसके जहन में एक ही सवाल घूमता था, क्या हाथ नहीं माने को ढूंढ लिया? इस दिन इसका शो था। वो स्टेज पर परफॉर्म कर रहा था जब इसकी नज़र एक अजीब शख्स पर पड़ी। वो स्याह लिबास में था, सर से पाँव तक। वो चीखते चिल्लाते लोगों के दरमियान सर्द नजरें इस पर जमाए खड़ा था। अब्दुल चौंक गया। वो जो कोई भी था, कोई फैन हरगिज नहीं था। जब वो परफॉर्म कर चुका था तो इसने इस मास्क वाले शख्स को भीड़ से निकलते देखा। अब्दुल सब वहीं छोड़कर स्टेज के पीछे कहीं गायब हो गया। जैसे ही वो हॉल से बाहर निकलकर सड़क पार करने के बाद सुनसान गली में दाखिल हुआ, अचानक ही किसी ने उसे धक्का दिया। वो लड़खड़ाया, पीछे मुड़कर देखा तो अब्दुल इसके पीछे था। वो खुद भी मास्क लगाकर आया था, पर वो शख्स उसे पहचान गया था। कौन हो तुम? अब्दुल ने गरा कर पूछा। लेकिन वो शख्स उसे देखकर मुस्कुराया और भागना शुरू कर दिया। अब्दुल ने इसका पीछा किया। वो तारीख गलियों में भाग रहे थे। अब्दुल ने उसे कई बार पकड़ने की कोशिश की, लेकिन मुकाबिल भी फाइटिंग में काफी काबिल था। वो दोनों अब कदरे सुनसान जगह पर पहुंच चुके थे और फिर वो शख्स रुक गया। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, कौन हो तुम? अब्दुल ने आगे बढ़ते एक जोरदार मुक्का उसे रसीद किया, लेकिन वो शख्स अपनी जगह से हिला ही नहीं, यूं जैसे फौलाद का बना हो। वो ऐसे हंस रहा था जैसे कोई साइको हो। तुमसे पूछ रहा हूँ। वो फिर आगे बढ़ा और दूसरा मुक्का मारने के लिए हाथ घुमाया ही था जब इस शख्स ने इसका हाथ फिजा में ही पकड़ लिया। कोई फायदा नहीं, क्यों अपनी एनर्जी ज़ाया कर रहे हो? इसके कहने का अंदाज ऐसा था कि अब्दुल के जबड़े बीच गए। सिर्फ ये बताओ तुम हाथ हो या अब्दुल? और ये बात सुनते ही अब्दुल ठटका। आखिर कौन था वो शख्स? अब्दुल ने दूसरा हाथ बढ़ाकर इसका नकाब उतारना चाहा, पर इस शख्स ने इसका दूसरा हाथ भी पकड़ लिया। अब्दुल ने जोरदार लात इसके पेट में दे मारी। वो लड़खड़ा कर पीछे हुआ। मैंने कहा ना, मुझे मारने का कोई फायदा नहीं, उल्टा तुम नुकसान उठाओगे। वो फिर से बोला। तुम हो कौन? अब्दुल और हाथ के बारे में क्या जानते हो? मैं तो ये भी जानता हूँ तुम अपने बाप को ढूंढ रहे हो, मिलना चाहोगे इनसे? और अब्दुल साख्त हुआ। वो कौन शख्स था जो इसके बाप तक को जानता था। बकवास बंद करो अपनी, मेरा बाप मर चुका है। अब्दुल की बात सुनते ही इस शख्स ने कहका लगाया। और एली, फिर तुम इन्हें ढूंढ क्यों रहे हो? वो अब्दुल के करीब होता सरगोशी नुमा अंदाज में बोला, जबकि अब्दुल बुरी तरह उलझ चुका था। मैं किसी को नहीं ढूंढ रहा, ना मैं किसी हाथ को जानता हूँ। इसने मानने से इनकार कर दिया। ठीक है, फिर जाओ यहाँ से। हाँ, पर जब तुम्हारा इरादा बदल जाए और तुम अपने बाप से मिलना चाहो तो बता देना, बल्कि इशारा देना, हम समझ जाएंगे क्योंकि तुम हमारी नज़रों में हो। हम हमसे मुराद क्या था? कौन थे वो लोग? अब्दुल ठटका। दोबारा मुझे नजर मत आना वरना अच्छा नहीं होगा। अब्दुल उसे वार्न करता वापस पलट गया, पर इसका दिल कर रहा था कि, कि उस शख्स से कहे वो फौरन उसे इसके बाप के पास ले जाए। इसका दिल तेजी से धड़क रहा था। इसने अपनी जिंदगी में ऐसे मोड़ की तवक्को नहीं की थी। अपने बाप तक पहुंचना चाहते हो तो हाथ को यहाँ ले आओ। इस शख्स ने ऊंची आवाज में कहा तो वो लम्हा भर को रुका और फिर चल दिया। हाथ हाथ हाथ, जाने वो हर जगह क्यों था। इस, इसके सीने में अलाव जल उठा था और वो वहां से निकलता चला गया। मैं चाहती हूँ मैं तुम्हें बताऊं कि काश कोई लफ्ज़ मेरी अजियत के मेयार पर पूरा उतरे तो मैं तुम्हें बताऊं कि दर्द और तकलीफ़ इस अजियत से बहुत छोटे लफ्ज़ हैं जो मैं महसूस करती हूँ। वो खोए खोए अंदाज में बैठी अजियत से भरे लफ्ज़ों को कागज़ पर उतार रही थी। इसका अंदाज ऐसा था जैसे वो ये काम सदियों से करती चली आ रही हो। जब कागज़ पर मजीद जगह न बची तो इसने वो कागज़ फोल्ड किया और लफाफे के अंदर डाल दिया। फिर इसने इस लफाफे पर नाम पता लिखा, हाथ जबील, एक खास शख्स के नाम जिसने मुझे आम बना दिया। इसके बेड पर ऐसे और भी लिफाफे पड़े थे। ये शायद आखिरी खत था। इसने अभी तक एक भी खत भेजा नहीं था। वो लिख लिख कर अपने पास ही रख रही थी। दो माह दो माह वो हॉस्टल के कमरे में बंद थी। इसने बाहर निकल कर दुनिया नहीं देखी थी। इसके पास फोन भी नहीं था। इसका खाना इसके कमरे में आ जाता था, जिसे वो कभी खा लेती तो कभी पड़ा रहता। पूरे हॉस्टल में इसके बारे में अब अजीब बातें फैलने लगी थी। लोग उसे नफ्सियाती समझने लगे थे। रात को इसके कमरे से अक्सर रोने की और कभी जोर जोर से हंसने की आवाजें आती थीं। कुछ लड़कियां उसे असेब ज़्यादा समझ रही थीं। वो वार्डन को शिकायत कर चुकी थी कि ऐसी लड़की को हॉस्टल में क्यों रखा था, जिसका रवैया बड़ा ही अजीब था, और वार्डन ने उसे हॉस्टल से निकालने का फैसला कर लिया था। हाल से मंसूब। वो तेजी से अस्पताल की राहदारी में आगे बढ़ता जा रहा था जब इसका फोन बज उठा। इसने फोन कॉल को इग्नोर कर दिया, लेकिन वो फिर से बजने लगा तो उसे फोन उठाना पड़ा। सईद जबील की कॉल। अस्सलाम वालेकुम बाबा जान, कैसे याद किया? वो तेज तेज चलता इनसे बात कर रहा था। वालेकुम अस्सलाम। क्यों बरखुदार, मैं अपने पोते को याद नहीं कर सकता?
सईद जबील की आवाज़ में काफ़ी बशाशत थी। बिल्कुल कर सकते हैं, मैं वैसे ही पूछ रहा था। इस्लामाबाद से कब वापस आ रहे हो? तुम्हें वहाँ गए छः महीने हो गए हैं। इनकी बात पर वो खामोश हो गया। वो यहाँ से नहीं जा सकता था जब तक वो पूरी तरह ठीक ना हो जाती। वो फिल वक्त किसी को मुयस्सर नहीं था। बस दुआ करें मैं जल्द आ सकूँ। इसकी बात पर छुपा मतलब सही जबील नहीं समझ पाए। खैर, तुम्हें शुक्रिया कहने के लिए फ़ोन किया था। आखिर तुमने अपना वादा पूरा वो उलझा। कैसा शुक्रिया? अधम लौट आया है, वो वापस आ चुका है और हाथ वहीं रुक गया। यूँ जैसे इसके पाँव ज़मीन ने जकड़ लिए हों। इसको यहाँ आए काफ़ी वक्त हो गया है। सोचा था तुम आओगे, तुम्हें सरप्राइज़ देंगे, पर मुझसे इंतज़ार नहीं हुआ। जब तुम इस्लामाबाद गए थे, वो तभी आ गया था और हाथ को जैसे यकीन ना हुआ। तुमने अपना वादा पूरा कर दिखाया, तुम उसे ले आए। हाँ जबील, मुझे तुम पर फ़ख्र है। इसने बेसाख्ता दीवार का सहारा लिया। अगर वो टेक ना लगाता तो खड़ा ना रह पाता। मेरे जानने में आया है कि अदम किसी लड़की को पसंद करता है। क्या ये वही लड़की है जिसकी तस्वीरें तुम्हारे बंदों ने मुझे भेजी थी? अगर वही है तो पता लगाओ, मैं चाहता हूँ अब अदम की शादी कर दी जाए ताकि ये दोबारा कहीं ना जा सके। सईद जबील और भी कुछ बोल रहे थे, वो सुनने के काबिल कहाँ रहा। इसकी नज़र सामने ग्लास विंडो से नज़र आते इस वजूद पर पड़ी जो बेसुध सो रही थी। हाँ वो वापस आ गया था, पर इसकी कीमत हाथ को अभी चुकानी थी, भारी कीमत। और वो चुका रही थी अपना आप भूलकर, जिसकी वजह से वो वापस आया था। उसे वापस लाने वाले वही दो थे और वो दोनों अपनी अपनी जगह जिस तकलीफ़ से गुजर रहे थे, ये सही जबील कभी नहीं जान सकते थे। बहुत भारी कीमत चुकाई है मैंने अदम को वापस लाने की सईद जबील साहिब, एक ऐसी लड़की को खो दिया जिसकी मैं पहली मोहब्बत था। वो फ़ोन को देखता होले से बड़बड़ाया। इसकी जैकेट इसके बाएँ बाजू पर पड़ी थी। वो चलता हुआ विंडो के करीब आया। वो नशा आवर दवाओं के ज़ेरे असर सो रही थी और उसे सोते देखना इसका पसंदीदा मशगला था। दाइमा अपने कमरे में थी। जब अदम इसके पास आया, इसने दरवाजे पर दस्तक दी, वो लैपटॉप खोले काम करने में मगन थी। अदम भैया, आप अंदर आ जाएँ। इसने लैपटॉप साइड पर रख दिया। तो ये तुम्हारा कमरा है। वो इतने दिनों में पहली बार इसके कमरे में आया था। वो यहाँ आ गया था, पर यहाँ कैसे रह रहा था ये वही जानता था। उसे नशे की लत थी। अक्सर इसकी तबीयत इतनी ख़राब हो जाती कि डॉक्टर को बुलाना पड़ता। जबील ख़ानदान में सब परेशान थे, लेकिन खुश भी थे कि इसकी ये आदत आहिस्ता आहिस्ता छूट रही थी। कभी कभी वो बुरी तरह तड़पता था कभी कभी वो बेहोशी या नींद की हालत में कुछ बोलता था कभी कभी किसी का नाम लेता था। अब तक किसी ने इससे कोई सवाल नहीं पूछा था, वो ठीक हो रहा था। हवेली में ही इसका पूरा इलाज चल रहा था। अचानक इसकी नज़र साइड टेबल पर रखी इस तस्वीर पर पड़ी जो काफ़ी पुरानी थी। दाइमा छोटी सी थी और एक सुरख दुपट्टा लेकर बैठी थी। वो बहुत खुश नज़र आ रही थी। इसके दोनों हाथों पर मेहंदी लगी थी। ये तुम्हारे पास अब तक है? वो तस्वीर उठाकर देखने लगा। उसे देखकर दाइमा मुस्कुरा दी। ये हानम चची का दुपट्टा है, जब बड़े बाबा ने मेरी और अब्दुल की मंगनी।
वो बोलते बोलते अचानक चुप हो गई। दिल को धक्का सा लगा था। जख्म अभी ताज़ा था, अक्सर इससे खून रसने लगता था। What rubbish. वो इस्तिज़ाइया हंसा, पर जैसे ही इसकी नज़र दाइमा पर पड़ी वो चौंक गया। दाइमा के चेहरे का रंग पीला पड़ चुका था। Are you okay? इसने दाइमा से पूछा तो वो ज़बरदस्ती मुस्काई। अब ये मत कहना तुम बचपन के इस रिश्ते में बंधी बैठी हो। अधम ने जैसे ही कहा तो दाइमा ने सर झुका लिया। इसकी आंखों में आंसू आ गए थे। What the hell. इसने दाइमा को कंधे से पकड़कर बेड पर बिठाया। क्या हुआ है मुझे बताओ, अदम ने पूछा तो दाइमा ने अपने आंसू छुपाने की नाकाम सी कोशिश की। रिलैक्स हो जाओ दामी। इसके कहने पर दाइमा ने गहरा सांस लिया। क्या आप भी जानते हैं कि अब्दुल जिंदा है? सवाल ऐसा था कि इस बार अदम के चेहरे का रंग उड़ा था। वो कैसे भूल सकता था वो शाम जब इसने ईमान को अब्दुल के साथ देखा था। उसे अपने सीने के मुकाम पर चुभन का एहसास हुआ। कितना मुश्किल था इस तकलीफ को सहना। वो काफ़ी मशहूर सिंगर है, मैंने उसे अक्सर टीवी पर देखा है, पर तुम परेशान मत हो, कोई तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। इसने दाइमा को रिलैक्स करने की कोशिश की पर वो नहीं पूरे सच से वाकिफ था। क्या आपको किसी से मोहब्बत हुई है? अगले सवाल पर वो चौंक गया, फिर हंस दिया। इसकी हंसी में दर्द था। हाँ हुई है। वो अब बेड से कुछ फासले पर रखे इस सिंगल सीटर सोफे पर बैठा था जिस पर कुछ देर पहले दाइमा बैठी काम कर रही थी। कितनी बार? अगले सवाल पर इसकी हंसी बेसाख्ता थी। एक ही बार, इससे पहले और इसके बाद। दाइमा के सवाल अब उसे तकलीफ दे रहे थे, लेकिन वो इन्हें नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। इससे पहले जो था वो मोहब्बत नहीं थी और इसके बाद तो बस दर्द ही दर्द है। वो सच बोल रहा था। इसकी सुरमई आंखें इसका साथ दे रही थीं। कहाँ है वो लड़की अब और नाम क्या है इसका? एमा की शादी हो चुकी है। इसने एक ही बात में दोनों सवालों के जवाब दे दिए। दाइमा को बेइख्तियार इस पर तरस आया था। क्या वो बहुत खूबसूरत थी? वो मुतजस्सिस थी। इस लड़की के बारे में जानने को जिससे अदम जबील ने मोहब्बत की थी। इसके सवाल और इसके अंदाज पर वो फिर से हंसा। तुम अब काम करो, बाकी बातें बाद में होंगी। वो उठकर इसके सर पर चत लगाता दरवाजे की जानिब बढ़ गया। आपने उसे जाने क्यों दिया? अकब से दाइमा की आवाज़ उभरी और इसके कदम रुक गए।